Hello students, I am Mili Yadav and welcome to my YouTube channel knowledge etude maths. Guys please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिल सके। आज हम सॉल्व करने वाले हैं class 10th RS Aggarwal new edition chapter 1 exercise -1A real numbers का क्वेश्चन नंबर 5। और जो भी व्यूवर्स वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यहाँ पर हम सबसे पहले सॉल्व करेंगे, इसमें दिया है by using Euclid's division algorithm find the largest number which divide 650 and 1170। यानी हमें यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम का यूज़ करके इसमें ये फाइंड करना है कि ऐसा लार्जेस्ट नंबर क्या होगा जो इन दोनों को पूरी तरह से डिवाइड कर दे। तो ये आपका जो है इस क्वेश्चन में जब भी लार्जेस्ट वर्ड लिखा होता है तो इसका मीनिंग होता है हमें एच सी एफ फाइंड करना है। और अगर मिनिमम लिखा होता है या फिर आपका, अ, स्मॉलेस्ट लिखा होता है तो उसका मतलब होता है कि आपको एल सी एम फाइंड करना है। लेकिन जब आपका लार्जेस्ट लिखा हो या फिर मैक्सिमम लिखा हो तो उसका मतलब एच सी एफ होता है। इसका मतलब है आपको इन दोनों का एच सी एफ फाइंड करना होगा। तो हम यहाँ लिखेंगे the largest number which divides 650 and 1170 is their HCF। इनका एच सी एफ होगा। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें एच सी एफ फाइंड करना पड़ेगा। HCF of 650 and 1170, हमें इन्हीं का एच सी एफ फाइंड करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यूजिंग यूक्लिड्स डिवीज़न, अ, एल्गोरिदम। तो सबसे पहले लेमा लगाते हैं यहाँ पे, और एल्गोरिदम का मतलब सीरीज़ होता है, यानी उस लेमा को बार-बार यूज़ करेंगे तो आपका एल्गोरिदम बन जाएगा। तो by using Euclid's division lemma, Euclid's division lemma क्या होता है, A is equal to B Q plus R होता है, जहाँ पर जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो से बड़ा या उसके इक्वल हो सकता है, लेकिन बी यानी इस डिविज़र से छोटा होता है। ए का मतलब यहाँ पे आपको क्या पता है कि इसको हम डिविडेंड बोलते हैं, बी का मीन्स होता है हम इसे डिविज़र बोलते हैं, और क्यू मीन्स होता है हमारा क्वेशेंट, और आर मीन्स होता है हमारा रिमाइंडर। तो इस तरह से हमें यहाँ पर इन चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर तो सिर्फ हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है दो नंबर्स, तो हमें इन, इनको जब डिवाइड करना होगा तभी तो हम इससे क्वेश्चन और रिमाइंडर फाइंड करेंगे। तो हमारा यहाँ यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा का रूल होता है कि ए की value is greater than B होनी चाहिए, यानी क्वेश्चन में जो भी आपका नंबर दिया होगा उसमें जो बड़ी वैल्यू होगी वही ए होगा और जो छोटी वैल्यू होगी वो बी होगा। तो स्टेप 1 ही होता है आपका, सबसे पहले क्या फाइंड करना होता है, स्टेप वन में आपको फाइंड करना होता है ए एंड बी। तो यहाँ ए क्या है आपका, जो बड़ी वैल्यू है उसे ए कहेंगे और जो छोटी वैल्यू है वो हमारा बी होती है। तो 1170 हमारा ए हो जाएगा और 650 बी हो जाएगा। यहाँ हम देख सकते हैं कि ये 1170 is greater than 650। तो अब हम यहाँ डिवीज़न का रूल लगाते हैं। सबसे पहले डिवाइड करते हैं 650 को। तो हम यहाँ पर तब तक डिवाइड करते जाएंगे जब तक हमारा यहाँ पर सीरीज़ जो होगी इसकी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आ जाएगी। और इसी को हम इसी सीरीज़ को यहाँ पर इस लेमा का यूज़ करके सॉल्व करेंगे, इसलिए हम इसे यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम बोलते हैं। तो सबसे पहले इसको डिवाइड करेंगे तो ये वन टाइम्स होगा क्योंकि यहाँ पे इलेवन है, अगर टू टाइम्स लेके जाएंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा जो कि पॉसिबल नहीं है। तो वन का ज़ीरो से मल्टीप्लाई ज़ीरो, फाइव का वन से मल्टीप्लाई फाइव और सिक्स वन ज़ा सिक्स। माइनस करते हैं इसको, zero minus zero zero, five minus seven करेंगे तो टू, इलेवन माइनस सिक्स करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फाइव, यानी फाइव ट्वेंटी आ रहा है। अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है। तो अब हमको क्या करना होता है कि जब रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आता तो जो डिवीज़र होता है वो हमारा ए बन जाता है, यानी डिविडेंड बन जाता है जिसको हमें डिवाइड करना होगा, और जो आर होता है रिमाइंडर वो हमारा बी बन जाता है। तो हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो फिर से वन टाइम जाएगा यानी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी आएगा। माइनस करेंगे इसको तो zero minus zero, five minus two three, six minus five one, one thirty आ रहा है। तो फिर से इसको हम माइनस करेंगे, सॉरी फिर से इसको डिवाइड करेंगे फाइव हंड्रेड ट्वेंटी से। तो यहाँ पर आपका फाइव हंड्रेड ट्वेंटी है तो आप इसे जो है फोर टाइम्स लेके जाएंगे। फोर टाइम्स लेके जाएंगे, फोर के टेबल में आएगा ज़ीरो और फोर, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो हो जाएगा यहाँ पे, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, कैरी वन एंड फोर वन ज़ा फोर और फाइव। माइनस करेंगे तो आपका सारा रिमाइंडर यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है। और जहाँ पर रिमाइंडर जिस डिविज़र की वजह से ज़ीरो आता है वही हमारा एच सी एफ होता है, यानी यही हमारा एच सी एफ होगा। अब इस स्टेप्स को हम इस लेमा के फॉर्मेट में लिख लेते हैं। यानी लेमा हमारा क्या था, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Remainder कितना आया था, फाइव ट्वेंटी, बट अभी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है तो हम यहाँ लिखेंगे but r is not equal to zero, r means that is five twenty is not equal to zero. अगर ये ज़ीरो नहीं है तो फिर क्या करेंगे हम, again using Euclid's division lemma फिर से यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा ये जो, ये जो ए है ये हो जाएगा सिक्स फिफ्टी और बी जो है वो फाइव ट्वेंटी हो जाएगा। यानी हम लिखेंगे six fifty is equal to five hundred twenty into quotient one plus remainder कितना है वन हंड्रेड थर्टी। फिर से हम लिखेंगे but one hundred thirty is not equal to zero, क्योंकि remainder is not equal to zero है। तो हम यहाँ पर फिर से क्या करेंगे, by Euclid's division lemma again use करेंगे यहाँ पे। तो अगर हम फिर से यूज़ करेंगे तो हमारा अब ए कितना हो जाएगा, अब ए जो है वो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी बन जाएगा और जो बी है वो हो जाएगा वन हंड्रेड थर्टी, क्योंकि जो रिमाइंडर होता है वही हमारा बी होता है।
तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, 520 is equal to 130 into divisor into quotient, quotient है आपका 4 प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना आया, 0 आया। तो इसका मतलब है जिस जगह पे आपका रिमाइंडर 0 आता है वही डिविजर आपका एचसीएफ होता है। तो therefore HCF of 650 and 1170 is equal to 130। तो क्वेश्चन में आपको ये पूछ रहा था कि इसमें आपको ये बताना है कि ऐसा नंबर, लार्जेस्ट नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर दे, तो हम यहाँ पर लिखेंगे therefore the largest number is 130 which divides 650 and 1170। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा है तो आप डिवाइड करके देख सकते हैं। 650 को 130 से पूरी तरह से कैंसिल होगा और 1170 को भी करेंगे तब भी वो आपका क्या हो जाएगा, थर्ट-, 130 से पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर 5। इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे मोटिवेशन देने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you so much for watching.